हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग। हमारी आज की कहानी का नाम है बातें। रजनी जी अपनी बहू वैशाली को ऊंचे स्वर में डांटते हुए बोली, बहू यह क्या तुमने दाल के तड़के में अजवाइन क्यों नहीं डाली? सारी दाल का स्वाद ही खराब कर दिया। वैशाली डर गई और कहने लगी, अरे मम्मी जी, इतनी छोटी सी बात के लिए आप इतनी ज़ोर से क्यों डांट रही हैं मुझे? मैं तो डर ही गई थी। वाह क्या है ना, मेरे मायके में तड़के में अजवाइन नहीं डालते हैं तो मुझे भी आदत नहीं है, इसलिए मैं भूल गई। कल से याद रख कर डाल दूँगी। ये सुनते ही रजनी जी उसे गाली देते हुए कहने लगी, बहू मैंने तुम्हें पहले भी बताया था ना, और फिर भी तुम भूल गई। क्या तुम्हारी माँ ने तुम्हें इतना भी नहीं सिखाया कि ससुराल आने के बाद बहुत सारी चीज़ बदल जाती हैं? अब अपने मायके का गुणगान यहाँ मत करो। तुम्हारी माँ भी पता नहीं कैसी हैं जो अपनी बेटी को खाना बनाना भी नहीं सिखा पाई। सास के ताने सुनकर वैशाली की आंखों में आंसू भर आए और वह बिना खाना खाए ही अपने कमरे में आकर बिस्तर पर बैठ गई। उसके शादी को अभी दो महीने हुए थे। ससुराल में खाने पीने से लेकर सारे नियम कानून बिल्कुल अलग ही थे। धीरे धीरे वैशाली सब कुछ सीखने और समझने की कोशिश कर रही थी। उसके ससुराल में उसके सास ससुर और एक छोटा देवर था जो बाहर हॉस्टल में रहकर पढ़ाई कर रहा था। वैशाली को लगा था कि छोटा सा परिवार है, वह सबको खुश रखेगी, लेकिन यहाँ पर तो सब कुछ अलग ही था। क्योंकि उसकी सास छोटी छोटी चीज़ों के लिए उसे ताने देती रहती थी और इसी तनाव में आकर अक्सर वह कुछ चीज़ भूल जाती थी। वह हमेशा यह सोचती थी कि अगर मुझसे कोई गलती हो भी जाती है तो मम्मी जी को मुझे प्यार से समझाना चाहिए ना, लेकिन नहीं, बस तुरंत गाली देना शुरू कर देती हैं। रजनी जी का अपनी बहू को ताने देना और उसे कोसना तो उनका प्रिय काम था। वैशाली को यह सब बिल्कुल भी अच्छा नहीं लग रहा था। शाम को जब उसका पति अंकित घर आया तो उसने अपने पति से कहा कि देखो जी, मम्मी जी मुझे हर बात में गालियाँ देती हैं। तुम्हारे सामने भी उन्होंने मुझे कितनी बार गालियाँ दी हैं। मुझे यह सब बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता है। वैशाली की बात सुनकर अंकित को बुरा लगा और उसने कहा, अरे यार, मैं माँ की बहुत इज्जत करता हूँ, मैं उन्हें कुछ नहीं कह सकता। तुम सास की थोड़ी बहुत गालियाँ सुन भी लोगी तो तुम छोटी नहीं हो जाओगी। अपने पति की बात सुनकर वैशाली ने भी ठान लिया कि अब उसे अपने पति को सबक सिखाना ही होगा, क्योंकि सास तो उसकी कोई भी बात मानने के लिए तैयार नहीं थी। इसलिए उसने अपनी माँ को फ़ोन लगाकर कहा कि माँ मेरी बात को ध्यान से सुनो, आज तुम्हें मेरे लिए कुछ करना होगा। उसकी माँ जानकी जी कहने लगी कि हाँ बेटा बोलो, क्या बात है। तो वैशाली ने धीमे शब्दों में फुसफुसाते हुए अपनी माँ जानकी जी को सब कुछ समझा दिया। उसकी माँ शुरुआत में तो थोड़ा झिझक रही थी, लेकिन अपनी बेटी वैशाली के समझाने पर वह भी अपनी बेटी का साथ देने के लिए तैयार हो गईं। वैशाली अब मन ही मन मुस्कुरा रही थी। शाम को माँ बेटी की योजना अनुसार उसकी माँ ने अपने दामाद अंकित को फ़ोन लगाया तो अंकित वैशाली को आवाज़ लगाने लगा कि तुम्हारी मम्मी का फ़ोन है, आकर बात कर लो। तभी वैशाली ने कहा, मैंने तो मम्मी से बात कर ली थी, हो सकता है आपसे कुछ काम हो तो आप कर लो। तभी अंकित ने फ़ोन उठा लिया और उन्होंने जानकी जी को प्रणाम किया। जानकी जी बिना उसके प्रणाम का जवाब दिए ही कहने लगी कि दामाद जी, यह तो बहुत गलत बात है, कितने दिन हो गए हैं वैशाली को अपने मायके आए हुए।
आपने पिछले महीने भी कहा था कि आप कोशिश करेंगे उसे मायके भेजने की, लेकिन आपने अभी तक उसे मायके नहीं भेजा है। यह सुनकर अंकित कहने लगा कि मम्मी जी, आप मुझसे इतनी रुखाई से बात क्यों कर रही हैं? वैशाली अगर मायके आ जाएगी तो फिर यहाँ सब कुछ कौन संभालेगा? तभी जानकी जी गुस्से में बोली, देखो दामाद जी, मेरी बेटी आपके घर की कोई नौकरानी नहीं है और मैं उसकी माँ हूँ। यहाँ उसके पिताजी हैं, उसके भाई बहन हैं, तो क्या यह उसका परिवार नहीं है? क्या उसे हम सबसे मिलने का कोई अधिकार नहीं है? मैंने अपनी बिटिया का ब्याह किया है, उसे आपके यहाँ गुलामी करने के लिए नहीं भेजा है। देखिए दामाद जी, जितना जल्दी हो सके उतना जल्दी वैशाली को कुछ दिनों के लिए मायके भेज दीजिए। यह सुनकर अंकित दंग रह गया, क्योंकि जानकी जी ने उसे कभी भी ऐसे लहजे में बात नहीं की थी। वह हमेशा अपने दामाद जी को भरपूर मान सम्मान देती थी, उसे बेटा बेटा कहकर उससे बात करती थी, लेकिन आज अपनी सासू माँ का बदला हुआ स्वर सुनकर अंकित हैरान था। फ़ोन रखने के बाद अंकित गुस्से में वैशाली के पास पहुंचा और वैशाली से कहने लगा कि देखो, मैं तुम्हारी माँ की बहुत इज्जत करता हूँ, इसलिए मैंने उनसे कुछ नहीं कहा, लेकिन तुम्हारी माँ ने आज मुझसे अच्छे तरीके से बात नहीं की। अपने दामाद से बात करने का यह भी कोई तरीका होता है क्या? तुम अपनी माँ को समझा देना कि वह आगे से मुझसे ऐसी बात नहीं करें। हो सकता है उन्हें गुस्सा आ गया हो, लेकिन उन्हें अपने गुस्से को कंट्रोल में रखना चाहिए था ना। ये सुनकर वैशाली झट से बोली कि अच्छा तो तुम्हें मेरी माँ की बातें सुनकर अच्छा नहीं लगा, लेकिन मैं उन्हें कुछ नहीं बोलूँगी, क्योंकि जिस तरह तुम अपनी माँ की इज्जत करते हो उसी तरह मैं भी अपनी माँ की इज्जत करती हूँ। और आपने ही तो कहा था ना कि माँ को उनकी गलती के बारे में एहसास दिलाने से उनका अपमान होता है, तो इसलिए मैं भी अपनी माँ का अपमान नहीं करूँगी। यह सुनकर अंकित भौचक्का रह गया। तभी वैशाली ने कहा कि देखो, आज मेरी माँ ने तुमसे ज़रा रुखाई से बात कर ली तो तुम्हें कितना बुरा लग रहा है ना। तो तुम्हारी मम्मी मुझे गालियाँ देती रहती हैं, ताने देती रहती हैं, तब भी तुम मुझे कहते हो कि गालियाँ सुनने से मैं छोटी नहीं हो जाऊँगी। ठीक उसी तरह तुम भी मेरी माँ की बातों को सुनकर कोई छोटे नहीं हो गए हो। आज भी तुम्हारा व्यक्तित्व वैसा ही है, फिर भी तुम्हें बुरा लग रहा है ना। उसी तरह कोई दिन रात मुझे गालियाँ दे, कोसे, मेरे घर वालों को सुनाए तो मुझे भी बुरा लगता है। बल्कि मेरी माँ ने तो तुमसे बस रुखाई से बात की है, तुम्हें गाली तो नहीं दी ना, तुम्हें कोसा तो नहीं, तुम्हारे परिवार वालों की बुराई तो नहीं की। लेकिन मुझे तो यह सब झेलना पड़ता है और जब मैं तुमसे मदद की उम्मीद लगाती हूँ तो तुम मुझे चुप रहने को कह देते हो। देखो अंकित, अगर मम्मी जी को मैंने कुछ जवाब दे दिया तो उन्हें भी बुरा लगेगा और फिर मुझे भी उनके सामने जाकर कभी सामान्य होकर बात करने में अच्छा नहीं लगेगा। तुम तो उनके बेटे हो, तो तुम तो उन्हें प्यार से समझा सकते हो। परिस्थितियों को संभालना तुम्हें सीखना ही पड़ेगा। बहुत अच्छी बात है कि तुम अपनी माँ की इज्जत करते हो, लेकिन माँ की इज्जत करने का मतलब यह नहीं होता है।
कि पत्नी को अपमानित होने दिया जाए। मेरा भी एक आत्मसम्मान है। अगर मेरा मुंह खुल गया तो उस दिन अच्छा नहीं होगा ना, इसलिए मैं तुमसे कह रही हूँ कि तुम प्यार से अपनी माँ को समझा दो। वैशाली की बात सुनकर अंकित का सर शर्म से झुक गया और वह कहने लगा कि सच में यार, तुम्हारी माँ ने मुझसे एक दिन ही ऐसे गुस्से में बात की तो मुझे कितना बुरा लग गया, तो तुम तो रोज़ मेरी माँ के ताने सुनती हो, लेकिन अब और नहीं, मैं आज ही माँ से इस बारे में बात करूँगा। इतना कहकर अंकित वहाँ से बाहर जाने लगा तो वैशाली ने उनका हाथ पकड़ लिया और उनकी आंखों में आंखें डालकर कहने लगी कि मेरी माँ की तरफ से मैं तुमसे माफ़ी मांगती हूँ, क्योंकि ये सारा किया धरा मेरा ही है। मैंने ही माँ से कहा था कि तुम अंकित से थोड़ा रुखाई से इस बारे में बात करना, ताकि उन्हें भी थोड़ा एहसास हो कि अगर कोई हमसे रूखा व्यवहार करता है तो कितना बुरा लगता है। बस मुझे तुम्हें यही एहसास दिलाना था और अब तुम्हें मेरी तकलीफ़ का एहसास हो चुका है। इसलिए मैं तुम्हें सच्चाई बता रही हूँ। तुम मेरी माँ के लिए अपने मन में कोई मैल मत रखना। मेरी माँ बहुत अच्छी हैं, वह तो ऐसा करने के लिए तैयार भी नहीं हो रही थी क्योंकि वह तुमसे भी बहुत प्यार करती हैं। इतना कहकर वो चुप हो गई तो अंकित जरा कड़क में बोला, अच्छा तो यह तुम्हारी प्लानिंग थी, जाओ अब मैं अपनी माँ से कोई बात नहीं करूँगा। यह सुनकर वैशाली स्तब्ध रह गई। अगले ही पल अंकित हंसते हुए बोला, क्यों एक्टिंग करना केवल तुम्हें और तुम्हारी माँ को ही आता है। देखो मैंने भी थोड़ी एक्टिंग कर लिया ना। तुम चिंता मत करो वैशाली, मैं अपनी बात से पीछे नहीं हटूंगा। मैं अभी जाकर माँ से बात करता हूँ और thank you, तुमने मुझे मेरी गलती का एहसास दिलाया, वरना घर का माहौल तो दिन प्रतिदिन बिगड़ता ही चला जाता। वह तुरंत ही अपनी माँ के कमरे में गया और उनके पास बैठते हुए बोला कि माँ मुझे आपसे कुछ बात करनी है। तभी रजनी जी बोली, बोलो बेटा क्या हुआ। तभी अंकित ने कहा कि माँ अगर वैशाली से कुछ गलती हो भी जाती है तो आप उसे प्यार से समझा दिया करो ना। आप पूरे दिन घर में गाली निकालती रहती हो तो मुझे अच्छा नहीं लगता। पड़ोसी भी कह रहे थे कि आजकल तुम्हारी माँ बहुत बदल गई हैं। पहले तो वह बहुत सभ्य व्यवहार करती थी, लेकिन अब तो तुम्हारे घर से हमेशा तुम्हारी माँ की गालियों की आवाज़ आती रहती है। माँ कोई तुम्हारे बारे में ऐसी बातें करे यह मुझसे सहन नहीं होता और ऊपर से तुम इतनी ममतामयी हो, मुझ पर इतना प्यार लुटाती हो, तो थोड़ा सा प्यार अपनी बहू के हिस्से में भी डाल दो, फिर देखना वैशाली अभी तुम्हें बहुत प्यार करेगी। वैसे भी मैं तो दिन भर ऑफिस में रहता हूँ, तो तुम दोनों सास बहू को ही एक साथ रहना है, तो मैं चाहता हूँ कि जब तुम दोनों एक साथ रहो तो घर में खुशनुमा माहौल बना रहे, या नहीं कि एक को देखकर दूसरे का दिल जले। माँ तुम दोनों ही मेरे लिए महत्वपूर्ण हो, तुम समझ गई होगी कि मैं क्या कहने की कोशिश कर रहा हूँ। जिस तरह तुम्हारे लिए पापा भी महत्वपूर्ण हैं और मैं भी महत्वपूर्ण हूँ, उसी तरह मेरे लिए भी तुम भी महत्वपूर्ण हो और मेरी पत्नी भी महत्वपूर्ण है। जीवन साथी की जगह माँ नहीं ले सकती।
और माँ की जगह जीवन साथी नहीं ले सकती। उम्मीद करता हूँ कि आप मेरी बातों का बुरा नहीं मानेंगी और आगे से आप वैशाली के साथ भी प्यार से ही रहोगी। अंकित अपनी माँ से यह बातें बोल रहा था, तब तो रजनी जी को उसकी यह सब बातें बुरी लग रही थी, लेकिन उसके जाने के बाद जब उन्होंने गहराई से सोचा तो उन्हें लगा कि बेटा भी कोई गलत नहीं बोल रहा है। वो चाहता तो अपनी पत्नी के सामने भी मुझे मेरी गलतियों के लिए रोक सकता था। लेकिन वह शायद अपनी माँ का अपमान नहीं करना चाहता था, इसलिए माँ को अकेले में समझाने आया था। फिर वह वैशाली के बारे में सोचने लगी कि मैंने बहू को कितनी बार गालियाँ दी और कितनी बार ताने दिए, लेकिन उसने पलट कर कभी भी जवाब नहीं दिया। पर एक दिन उसने जवाब देना शुरू कर दिया तो उस दिन मेरी भी क्या इज्जत रह जाएगी। वह सोचने लगी कि आज तो अंकित केवल मुझे समझाने आया था। लेकिन अगर इतना समझाने के बाद भी मैं वही गलती बार बार दोहराऊँगी तो फिर अंकित भी कब तक मेरे साथ खड़ा रह पाएगा। यह सब सोचकर उन्होंने खुद को बदलना ही सही समझा। अगले दिन से ही उन्होंने अपनी बहू वैशाली के ऊपर बेवजह चीखना चिल्लाना बंद कर दिया था। वैशाली से अगर कोई गलती हो भी जाती थी तो उसे बहुत प्यार से समझाती थी, न कि उसे गालियाँ देती थी। वैशाली भी उनके व्यवहार में आए इस परिवर्तन को देखकर बहुत खुश थी। अब वह भी अपनी सास के साथ ही ज़्यादा से ज़्यादा समय बिताया करती थी। वैशाली बहुत खुश थी कि समय रहते उसके पति को यह सब बातें समझ आ गई थी और उसने अपनी माँ को सब कुछ समझा दिया था। आशा करती हूँ दोस्तों आपको हमारी कहानी ज़रूर अच्छी लगी होगी। धन्यवाद।